बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात हिंदी बसंत का तीसरा पाठ, हिमालय की बेटियां। हम आपको बताएंगे बच्चों इस पाठ का सारांश और साथ ही साथ पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पढ़ लेते हैं पाठ का सारांश। यह पाठ लेखक नागार्जुन ने लिखा है, जिसमें उन्होंने हिमालय और उससे निकलने वाली नदियों के बारे में बताया है। हिमालय से बहने वाली गंगा, यमुना, सतलुज आदि नदियां दूर से लेखक को शांत गंभीर दिखाई देती थी। लेखक के मन में इनके प्रति श्रद्धा के भाव थे। जब लेखक ने इन नदियों को हिमालय के कंधे पर चढ़कर देखा तो उन्हें लगा कि ये तो काफ़ी पतली हैं, जो समतल मैदानों में विशाल दिखाई देती हैं। लेखक को हिमालय की इन बेटियों की बाल लीलाओं को देखकर आश्चर्य होता है। हिमालय की इन बेटियों का न जाने कौन सा लक्ष्य है जो इस प्रकार से बेचैन होकर बह रही हैं। नदियां बर्फ की पहाड़ियों में, घाटियों में और चोटियों पर लीलाएं करती हैं। लेखक को लगता है कि देवदार, चीड़, सरसों, चिनार आदि के जंगलों में पहुंचकर शायद इन नदियों को अपनी बीती बातें याद आ जाती होंगी। आगे लेखक कहता है, सिंधु और ब्रह्मपुत्र दो महानदियां हिमालय से निकलकर समुद्र में मिल जाती हैं। हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में भी लेखक को कोई झिझक नहीं होती। कालिदास के यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा था कि बेतवा नदी को प्रेम का विनिमय देते जाना, जिससे पता चलता है कि कालिदास जैसे महान कवि को भी नदियों का सजीव रूप पसंद था। काका कालेलकर ने भी नदियों को लोक माता कहा है, लेकिन लेखक इन्हें माता से पहले बेटियों के रूप में देखते हैं। कई कवियों ने इन्हें बहनों के रूप में भी देखा है। लेखक तिब्बत में सतलुज के किनारे पैर लटकाकर बैठ गया। लेखक का तन और मन तरोताजा हो गया और लेखक गुनगुनाने लगा। तो बच्चों, ये था यहाँ पर हिमालय की बेटियां पाठ का सारांश। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। आप चाहें तो सारांश को अपनी नोटबुक में भी नोट कर सकते हैं। चलिए इसके बाद जान लेते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर अभ्यास प्रश्न उत्तर में। और सबसे पहला प्रश्न है बच्चों यहाँ पर, नदियों को माँ मानने की परंपरा हमारे यहाँ काफ़ी पुरानी है, लेकिन लेखक नागार्जुन उन्हें और किन रूपों में देखते हैं? तो उत्तर में आप लिख सकते हैं बच्चों, नदियों को माँ मानने की परंपरा भारतीय संस्कृति में अत्यंत पुरानी है। नदियों को माँ का स्वरूप माना गया है। नदियाँ अपने जल से माँ के समान हमारा पालन पोषण करती हैं, हमारे खेतों को सींचती हैं, लेकिन लेखक नागार्जुन उन्हें बेटी, प्रियसी व बहन के रूपों में भी देखते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आप अपने पहले प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं बच्चों। इसके बाद शुरू होता है आपका दूसरा प्रश्न, और यहाँ पर कहा है सिंधु और ब्रह्मपुत्र की क्या विशेषताएं बताई गई हैं। उत्तर क्या लिखेंगे आप? आपने पाठ तो पढ़ लिया होगा बच्चों।
उत्तर में लिख सकते हैं, सिंधु और ब्रह्मपुत्र हिमालय की दो ऐसी नदियां हैं जिन्हें ऐतिहासिकता एवं महत्व के आधार पर पुल्लिंग रूप में नद भी कहा गया है। क्या कहा गया है बच्चों? नद। इन्हीं दो नदियों में सारी नदियों का संगम भी होता है। प्राकृतिक और भौगोलिक दृष्टि से भी इनकी महत्ता है। कहा जाता है कि ये दो ऐसी नदियां हैं जो दयालु हिमालय के पिघले हुए दिल की एक एक बूंद से निर्मित हुई हैं। इनका रूप विशाल और विराट है। इनका रूप इतना लुभावना है कि सौभाग्यशाली समुद्र भी पर्वतराज हिमालय की इन दो बेटियों का हाथ थामने पर गर्व महसूस करता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपने इस दूसरे प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं बच्चों। इसके बाद देख लेते हैं आइए तीसरा प्रश्न, और यहाँ पर पूछा है काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता क्यों कहा है? जानते हैं आप क्यों कहा है बच्चों? चलिए देख लेते हैं उत्तर में। नदियाँ युगों युगों से मानव जीवन के लिए कल्याणकारी रही हैं। ये युगों से एक माँ की तरह हमारा भरण पोषण करती हैं। इनका जल भूमि की उर्वरा शक्ति को बढ़ाने में विशेष भूमिका निभाता है। इसलिए नदियाँ माता के समान पूजनीय, पवित्र एवं कल्याणकारी हैं। मानव नदी को दूषित करने में कोई कसर नहीं छोड़ता, परंतु इसके बावजूद भी अपार दुख, गंदगी अवहेलना सहकर भी हमारा कल्याण उसी प्रकार करती हैं जैसे अपने नालायक पुत्र का कल्याण माँ चाहती है। अतः काका कालेलकर ने नदियों को माँ के समान विशेषताओं के कारण उन्हें लोकमाता का दर्जा दिया है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं बच्चों अपने तीसरे प्रश्न का उत्तर। और फिर शुरू होता है आपका चौथा प्रश्न, हिमालय की यात्रा में लेखक ने किन किन की प्रशंसा की है? तो क्या लिखेंगे उत्तर में? उत्तर लिखेंगे, हिमालय की यात्रा में लेखक ने हिमालय की अनुपम छटा की, नदियों की अटखेलियों की, बर्फ से ढकी पहाड़ियों की, पेड़ पौधों से भरी घाटियों की, देवदार, चीड़, सरो, चिनार, सफेदा और कैल से भरे जंगलों की प्रशंसा की है। ठीक है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। अगला है बच्चों पांचवा प्रश्न, यह लेख उन्नीस सौ सैंतालीस में लिखा गया था। तब से हिमालय से निकलने वाली नदियों में क्या-क्या बदलाव आए हैं? उत्तर में लिखेंगे, हिमालय से निकलने वाली नदियां अब अपनी पवित्रता और मूल रूप को प्रदूषण के कारण खो चुकी हैं। मैदानी क्षेत्रों में आते-आते शहरों की गंदगी इस हद तक मिल जाती है कि स्वच्छता का नामो निशान मिट जाता है। गंगा, यमुना जैसी नदियां इसका ज्वलंत उदाहरण हैं। है ना बच्चों, आपने देखा होगा नदियों में लोग प्रदूषित जल या गंदगी फेंक देते हैं। ठीक है, इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है यहाँ पर प्रश्न नंबर छः, अपने संस्कृत शिक्षक से पूछिए कि कालिदास ने हिमालय को देवात्मा क्यों कहा है। तो जानते हैं बच्चों कालिदास ने हिमालय को देवात्मा क्यों कहा? नहीं जानते? चलिए कोई बात नहीं, उत्तर में आप लिख सकते हैं हिमालय में देवताओं का वास होने के कारण कालिदास ने हिमालय को देवात्मा कहा है। आज भी हिमालय भगवान शिव का वास स्थान के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों आपके शुरू हो जाते हैं भाषा की बात के प्रश्न। और यहाँ पर सातवां प्रश्न आपके लिए, अपनी बात कहते हुए लेखक ने अनेक समानताएं प्रस्तुत की हैं। ऐसी तुलना से अर्थ अधिक स्पष्ट और सुंदर बन जाता है। उदाहरण के लिए आप देखेंगे, क है संभ्रांत महिला की भांति वे प्रतीत होती हैं और ख है माँ और दादी, मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियाँ लगाया करता। तो इसी प्रकार से आपके लिए यहाँ पर है अन्य पाठों से ऐसे पांच तुलनात्मक प्रयोग निकालकर कक्षा में सुनाइए और उन सुंदर प्रयोगों को कॉपी में भी लिखिए। उत्तर में आप लिख सकते हैं बच्चों, नंबर एक, सचमुच दादी माँ साप भ्रष्ट देवी सी लगी। आपने पढ़ी थी ना दादी माँ कहानी, उसी से लिया गया है। इसके बाद दूसरा है बच्चों, बच्चे ऐसे सुंदर जैसे सोने के सजीव खिलौने। ठीक है, और तीसरा लिखेंगे, हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे बड़े आंवले जैसे। अगला लिख सकते हैं आप चौथा, बड़े मियाँ के भाषण की तूफान मेल के लिए कोई निश्चित स्टेशन नहीं है, सुनने वाला थक कर जहां रोक दे वहीं स्टेशन मान लिया जाता है। और पांचवा लिख सकते हैं आप बच्चों, संध्या को स्वप्न की भांति गुजार देते थे। ठीक है, इस प्रकार से आप अपने इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, निर्जीव वस्तुओं को मानव संबंधी नाम देने से निर्जीव वस्तुएं भी मानव जीवित हो उठती हैं। लेखक ने इस पाठ में कई स्थानों पर ऐसे प्रयोग किए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, कह है, परंतु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चढ़ा तो वे कुछ और रूप में सामने था। ठीक है, और ख है, काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा है। तो इसी प्रकार से आपको लिखना है, पाठ से इसी तरह के और उदाहरण ढूंढिए। तो आपने और उदाहरण ढूंढने बच्चों। उत्तर में आप किस प्रकार से लिखेंगे, उत्तर लिख सकते हैं। नंबर एक, नदियां संभ्रांत महिला की भांति प्रतीत होती थी। दूसरा लिख सकते हैं, जितना कि हिमालय की गोद में बच्चियां बनकर ये कैसे खेला करती हैं। तीसरा लिख सकते हैं बच्चों, हिमालय को ससुर और समुद्र को दामाद कहने में कुछ झिझक नहीं होती थी। और अगला लिख सकते हैं चौथा, बूढ़ा हिमालय अपनी इन बेटियों के लिए कितना सिर धुनता होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं बच्चों।
फिर आता है आपका अगला प्रश्न और यहाँ पर पूछा है, पिछली कक्षा में आप विशेषण और उसके भेदों से परिचय प्राप्त कर चुके हैं। आपने पढ़े थे बच्चों, पिछली कक्षाओं में विशेषण और उसके भेद पढ़े थे। चलिए, नहीं पढ़े थे कोई बात नहीं, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखें, वहाँ पर विशेषण का चैप्टर आपको लिंक देखने को मिलेगा, आप उस पर क्लिक करें और वहाँ पर आपको विशेषण के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। आइए अपने प्रश्न में देखते हैं, नीचे दिए गए विशेषण और विशेष संज्ञा का मिलान कीजिए। तो आपको यहाँ पर इस प्रकार से देखने को मिलेगा बच्चों, एक तरफ लिखा है विशेषण और इधर लिखा है विशेष्य, और यहाँ पर लिखा है संभ्रांत, चंचल, समतल, और इसके नीचे लिखा है घना और फिर मूसलधार। और दूसरी तरफ देख सकते हैं बच्चों वर्षा, जंगल, महिला और उसके नीचे नदियाँ और आंगन। तो यहाँ पर जो है अपने उत्तर में आप इस प्रकार से मिलान कर सकते हैं बच्चों। यहाँ पर मिलान करना आपने विशेषण और विशेष्य का, तो यहाँ पर लिखेंगे संभ्रांत महिला, यहाँ पर चंचल के साथ लिखेंगे नदियाँ, समतल के साथ यहाँ पर आंगन लिखें बच्चों, आंगन, और यहाँ पर लिखेंगे घना के साथ जंगल और मूसलाधार के साथ वर्षा। क्या समझे आप? संभ्रांत महिला, चंचल नदियाँ, समतल आंगन और घना जंगल और मूसलाधार वर्षा। तो इस प्रकार से आपका विशेषण और विशेष्य का मिलान हो जाएगा। इसके बाद बच्चों दसवां प्रश्न है, द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। इस समास में और शब्द का लोप हो जाता है। किस शब्द का लोप होता है? और शब्द का। ठीक है, आप ध्यान दें, द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। इस समास में और शब्द का लोप हो जाता है, जैसे राजा रानी। तो यहाँ पर क्या था? और, राजा और रानी। ठीक है, तो राजा रानी द्वंद्व समास है, जिसका अर्थ है राजा और रानी। पाठ में कई स्थानों पर द्वंद्व समासों का प्रयोग किया गया है। इन्हें खोजकर वर्णमाला क्रम यानी शब्दकोश शैली में लिखिए। तो आप देख सकते हैं बच्चों, उत्तर में आप लिखेंगे छोटी बड़ी यानी कि छोटी और बड़ी, दुबली पतली यानी कि दुबली और पतली, नंग धड़ंग यानी कि नंग और धड़ंग, और माँ और बाप। ठीक है, तो माँ बाप, इस प्रकार से आपका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद बच्चों अगला है यहाँ पर प्रश्न ग्यारहवां, नदी को उल्टा लिखने से दीन होता है। क्या होता है? नदी को अगर हम उल्टा लिख दें तो क्या बनेगा? दीन, जिसका अर्थ होता है गरीब। दीन का अर्थ क्या होता है? गरीब। आप भी पांच ऐसे शब्द लिखिए जिसे उल्टा लिखने पर सार्थक शब्द बन जाए। प्रत्येक शब्द के आगे संज्ञा का नाम भी लिखिए, जैसे नदी का दीन। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर जो है बनाना है बच्चों। उत्तर के लिए आप क्या करेंगे, एक टेबल सी बना लें इस प्रकार से, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। और यहाँ पर लिखेंगे नव, इसका नव का उल्टा क्या हो जाएगा? वन। नव का उल्टा क्या होगा? वन, और ये होगा जातिवाचक संज्ञा। राम तो उल्टा क्या हो जाएगा? मरा।
राम का उल्टा क्या हो जाएगा? मरा, और यहाँ पर ये हो जाएगी भाववाचक संज्ञा। इसके बाद बच्चों एक शब्द है राही, तो राही का अगर हम उल्टा कर दे तो क्या बनेगा? हीरा, और ये हो जाएगा द्रव्यवाचक संज्ञा। इसी प्रकार से एक शब्द है धारा, धारा को उल्टा कर दे तो क्या बनेगा? राधा, और ये होगी व्यक्तिवाचक संज्ञा क्योंकि ये किसी का नाम है ना। और यहाँ पर नामी, यहाँ पर मीना, नामी का उल्टा क्या होगा? मीना, और ये भी होगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। आई बात समझ में? तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं बच्चों यहाँ पर। इसके बाद आता है फिर अगला प्रश्न है आपका, समय के साथ भाषा बदलती है, शब्द बदलते हैं और उनके रूप बदलते हैं। जैसे बेतवा नदी का नाम दूसरा रूप क्या था? बेत्रावती। पहले क्या नाम था उसका? बेत्रावती। नीचे दिए गए शब्दों में से ढूंढकर इन नामों के अन्य रूप लिखिए। तो आपको क्या करना है यहाँ पर उत्तर में आप इस प्रकार से लिख सकते हैं बच्चों, लिखेंगे नया नाम और पुराना नाम, ठीक है। सतलुज का आप देख रहे हैं यहाँ पर सतद्रुम, रोपड़ का रूपपुर, झेलम का वितस्ता, चिनाब का बिपाशा, अजमेर का अजय मेरू, ठीक है। और इसी प्रकार से बनारस का वाराणसी। तो ये नया नाम और पुराना नाम, ठीक है। तो बच्चों इस प्रश्न के साथ ही इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। इसी प्रकार लगातार कक्षा सात हिंदी बसंत के सभी पाठों के प्रश्न उत्तर जानने के लिए लगातार देखते रहें वीडियो, जुड़े रहे हमारे साथ। और यदि आप चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें बच्चों, ताकि आपको आने वाली प्रत्येक पाठ की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नए पाठ के कुछ नए प्रश्न उत्तरों के साथ। आपका दिन शुभ हो।